नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबों का स्वागत है Satya Vachan बाइबल अध्ययन कार्यक्रम में। प्रिय श्रोताओं, हमारा यह कार्यक्रम आपको परमेश्वर के ज्ञान, शिक्षा और नियमों को बताने के लिए, समझाने के लिए और उस पर चलने की सहायता करने के लिए तैयार किया गया है। प्रिय मित्रों, पिछले अध्ययन में हमने देखा कि किस प्रकार से परमेश्वर ने सृष्टि का निर्माण किया, उसको रचा और इसके पहले कि परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया, उसने इस सृष्टि को मनुष्य के रहने के योग्य सुसज्जित किया और उसके बाद परमेश्वर ने आदम को बनाकर उसमें जीवन का श्वास फूका और फिर हमने इस बात को पाया कि परमेश्वर ने आदम के लिए एक योग्य जीवन साथी हवा को रचा। प्रिय मित्रों, आज हम अपना अध्ययन तीसरे अध्याय से प्रारंभ करेंगे और उसकी पहली तेरह आयतों पर केंद्रित करेंगे। मित्रों, बाइबल के अंदर उत्पत्ति का तीसरा अध्याय एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है और उसका कारण है क्योंकि इस अध्याय में हम वह उन बातों को, क्योंकि इस अध्याय में हम उन बातों को पाते हैं जो परमेश्वर की योजना को ध्वस्त करने का कार्य करती है। किस प्रकार से पाप संसार में प्रवेश करता है और उस पाप के परिणाम के स्वरूप परमेश्वर शैतान, आदम और हवा इन तीनों को श्राप देते हैं और तब उस पाप से निकलने का रास्ता भी परमेश्वर इसी अध्याय के अंत में तैयार करते हैं। तो आइए मित्रों, हम आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण अध्ययन को परमेश्वर के दास के साथ प्रारंभ करते हैं।
मित्रों, अब हम उत्पत्ति की पुस्तक के तीसरे अध्याय में आते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि बाइबल का यह अध्ययन बहुत महत्वपूर्ण है। मैं विश्वास करता हूँ कि सभी रूढ़िवादी व्याख्याकर्ता इसे इसी दृष्टिकोण से देखते हैं या स्वीकार भी करते हैं। डॉक्टर ग्रिफिथ थॉमस ने कहा है कि अध्ययन तीन बाइबल पुस्तक की केंद्र बिंदु है। यदि आपको इसमें कोई संदेह है तो कृपया आप उत्पत्ति की पुस्तक के एक और दो अध्याय को पढ़िए, फिर तीसरे अध्याय को मत पढ़िए और तब चार से ग्यारह अध्याय तक पढ़िए और आप पाएँगे कि इनके बीच में एक बड़ी खाली स्थान या खाई है जिसे भरने की आवश्यकता है, क्योंकि यहाँ पर कुछ तो जरूर हुआ है। उदाहरण के रूप में हम देखते हैं कि उत्पत्ति एक और दो अध्याय में मनुष्य निर्दोष और सब कुछ परिपक्व है।
और यहाँ पर मनुष्य और परमेश्वर के बीच अच्छी संगति है। परंतु जैसे ही आप अध्याय चार से आरंभ करके ग्यारह अध्याय तक पढ़ते हैं तो आप वहाँ पर ईर्ष्या, क्रोध, हत्या, झूठ, मूर्खता, भ्रष्टाचार, विरोध की भावना और न्याय को पाते हैं। अब प्रश्न उठता है कि ये सब कहाँ से आए और कहाँ से आरंभ हुए? पाप की उत्पत्ति कहाँ से हुई? वास्तव में मैं नहीं सोचता कि पाप की उत्पत्ति या सृष्टि उत्पत्ति की पुस्तक के तीसरे अध्याय से हुई है, जैसा कि लोग सोचते हैं। यहाँ पर हम मनुष्य की संपूर्ण धार्मिकता की पथ पर चलने की शक्तिहीनता को भी देखते हैं। जब दैविक अनुग्रह से उसे रोक दिया गया तो यहाँ पर हम पाप के आत्मिक प्रभाव को देखते हैं कि मनुष्य परमेश्वर से दूर भाग जाना चाहता है। यहाँ पर हम परमेश्वर के स्वभाव को पाप बोध पापियों के प्रति देखते हैं। यहाँ पर हम मनुष्य के स्वाभाविक आदत पर ध्यान देते हैं, जो स्वयं के नैतिक शर्मिंदगी को छिपाते हैं। अपने संपूर्ण हाथ के कार्यों के द्वारा इसे छुपा कर रखना चाहते हैं। यहाँ पर हमें सिखाया गया है कि अनुग्रहकारी व्यवस्था जिसे परमेश्वर ने हमारी जरूरतों को पूरा करने के लिए बनाया है, यहाँ पर एक अद्भुत भविष्यवाणी की शुरुआत होती है, जो पूरे पवित्र शास्त्र में मिलती है। यहाँ पर हम सीखते हैं कि हम परमेश्वर से संपर्क नहीं कर सकते, सिवाय इसके हमारा भी एक प्रतिनिधि हो। मित्रों, हम देखते हैं कि शैतान परमेश्वर के वचन के प्रति संदेह उत्पन्न करता है और इस अध्याय के पहले भाग में हम मनुष्य की परीक्षा के विषय में देखेंगे। उत्पत्ति तीन अध्याय के एक पद में लिखा है, यहोवा परमेश्वर ने जितने बनैले पशु बनाए थे उन सब में सर्प धूर्त था और उसने स्त्री से कहा, क्या परमेश्वर ने सचमुच कहा है कि तुम इस वाटिका के किसी भी वृक्ष में से फल ना खाना? मित्रों, यहाँ पर अब एक प्रश्न उठता है कि परीक्षा क्यों? यदि हम मुड़कर कुछ क्षण के लिए इस अध्याय के एक और दो पद को देखते हैं तो हम पाते हैं कि परमेश्वर ने मनुष्य को निर्दोष बनाया, परंतु मनुष्य धर्मी नहीं बनाया या रचा गया। अब धार्मिकता क्या है? धार्मिकता निष्कपटता या निर्दोषता है। यह ध्यान देने योग्य बात है कि परीक्षा आपको बढ़ा सकती है या तो नष्ट कर सकती है। इन दोनों में से एक काम अवश्य कर सकती है। मित्रों, अदन की वाटिका तापगृह नहीं थी और न ही मनुष्य तापगृह का प्राणी था। मनुष्य के स्वभाव को बढ़ाना था और यह सिर्फ परीक्षा की उपस्थिति में ही हो सकता था। मनुष्य एक जिम्मेदार व्यक्ति होने के लिए रचा गया और वह परमेश्वर को महिमा देने के लिए, उसकी आज्ञा का पालन करने के लिए, उसकी सेवा करने के लिए और दैविक शासन के अधीन रहने के लिए बनाया गया। मित्रों, मनुष्य ने अपनी सृष्टि स्वयं से नहीं की और मैं नहीं सोचता कि कोई यह दावा करता है कि उसने अपने आप को बनाया है, परंतु परमेश्वर ने उसे बनाया है और परमेश्वर इच्छाधीन नहीं था।
जब उसने इस परिस्थिति में मनुष्य को रखा। उसने मनुष्य से कहा, परंतु जो भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष है उसमें से कभी ना खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसमें से खाएगा उसी दिन तू अवश्य मर जाएगा। उत्पत्ति दो अध्याय के सत्रह पद में हम इसे पाते हैं। इस पद से यह स्पष्ट होता है कि उस वाटिका में सिर्फ यही पेड़ खाने के लिए नहीं था, अर्थात और भी फलों के पेड़ थे। यह बहुत ही इच्छाधीन होता यदि मनुष्य भूख से मर जाता, यदि किसी पेड़ से फल ना खा पाता, और यदि उससे यह भी कहा जाता कि यदि वह इस फल में से खाएगा तो निश्चय मर जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं था। अदन की वाटिका में अनगिनत पेड़ थे जिसमें फल लगते थे, ताकि मनुष्य को इस भले बुरे ज्ञान के वृक्ष के फल को खाने की आवश्यकता न पड़े। इसलिए हम पाते हैं कि मनुष्य एक जिम्मेदार सृष्टि या रचना के रूप में हमारे समक्ष आता है। मित्रों, इस अध्याय के पहले पद में ही हमें सर्प का परिचय करा दिया गया है। पौलुस प्रेरित ने कुरिन्थ के वासियों को अपनी दूसरी पत्री के ग्यारह अध्याय के चौदह पद में इस प्रकार लिखा, इसमें कोई आश्चर्य नहीं क्योंकि शैतान भी ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है। बाइबल की अन्य पुस्तकों की अपेक्षा प्रकाशित वाक्य की पुस्तक शैतान के बारे में सबसे अधिक बताती है। प्रकाशित वाक्य की पुस्तक उसका बारह अध्याय और नौ पद में हम पढ़ते हैं, तब वह बड़ा अजगर नीचे गिरा दिया गया, अर्थात वही पुराना सांप जो इबलिस और शैतान कहलाता है और जो संपूर्ण संसार में भरमाता है, वह पृथ्वी पर नीचे गिरा दिया गया और उसके साथ उसके दूत भी गिरा दिए गए। यह सृष्टि सांप के जैसे रेंग कर चलने वाला सांप नहीं था, जैसा कि आज हम लोग सोचते हैं। परमेश्वर का वचन उसके तस्वीर को वैसा नहीं देना चाहता है। प्रकाशित वाक्य की पुस्तक उसके 20 अध्याय के दो पद में हम पढ़ते हैं, उस पुराने सांप को जो इबलिस और शैतान है पकड़ा और हजार वर्ष के लिए बाँध दिया। यह एक सृष्टि है जो आश्चर्यजनक सामर्थ्य के साथ है। उत्पत्ति की पुस्तक में उसके सृष्टि या उद्गम का कोई भी उल्लेख नहीं है। मैं विश्वास करता हूँ कि यशायाह की पुस्तक चौदह अध्याय और यहेजकेल की पुस्तक अट्ठाईस अध्याय में हमें इस सृष्टि के उद्गम के बारे में मिलेगा और यह भी बताया गया है कि वह कैसे इस प्रकार की सृष्टि बन गई जो अभी है। जब हम उत्पत्ति तीन अध्याय के दो और तीन पद को देखते हैं तो हम इस प्रकार पाते हैं, स्त्री ने सर्प से कहा, वाटिका के वृक्षों के फल तो हम खा सकते हैं, परंतु उस वृक्ष के फल में से जो वाटिका के बीचों बीच है, परमेश्वर ने कहा है कि न तो उसमें से खाना और न उसे छूना, नहीं तो मर जाओगे। अब यहाँ पर प्रश्न उठता है कि संसार में सर्प स्त्री के पास ही क्यों गया?
वह पुरुष के पास क्यों नहीं गया? मित्रों, जब परमेश्वर ने आदम को रचा तो उसने उससे कहा था कि वह वाटिका के वृक्ष के सभी फल खा सकता है, परंतु एक वृक्ष के फल को खाने के लिए मना किया था। स्त्री की रचना अंत में हुई और इसलिए उसे जो संदेश मिला था वह दूसरों के द्वारा अर्थात मनुष्य से मिला था। इसलिए सर्प सबसे पहले स्त्री के पास गया। मित्रों, मैं ऐसा सोचता हूँ कि स्त्री को पुरुष से भी अच्छा बनाया या रचा गया था, या इसलिए कि उसके स्वभाव में अधिक तरस और सहानुभूति थी, और संभवतः हो सकता है कि वह पुरुष से अधिक सलाह देने और लेने में खुली थी। वास्तव में मैं सोचता हूँ कि स्त्री के पास एक स्वभाव है और वह है पुरुषों से भी अधिक जिज्ञासु होना। आज स्त्री ही है जो गलत शिक्षाओं के समूह में उपासना और वाद के लिए पुरुषों से भी अधिक संख्या में जाती हैं और पुरुष को भी इसके लिए मार्गदर्शन करती हैं। अंततः बहुत सी गलत शिक्षा व वाद विवाद के केंद्रों के संस्थापक स्त्रियाँ ही हैं। शैतान जानता था कि वह क्या कर रहा है। कृपया ध्यान दीजिए कि उसने क्या किया। जब वह आया तो उसके पास एक अति सूक्ष्म नियम था। उसने स्त्री से यह प्रश्न पूछा जो परमेश्वर के वचन में संदेह उत्पन्न कर दिया। क्या परमेश्वर ने कहा है कि तुम वाटिका के किसी भी वृक्ष का फल ना खाना? उसने उसके मन में संदेह को उत्पन्न कर दिया और वह उसे उस्काया। स्त्री ने उत्तर दिया, वाटिका के वृक्षों के फल तो हम खा सकते हैं, परंतु इस वृक्ष के लिए परमेश्वर ने कहा है कि न तो उसमें से खाना और न उसे छूना, नहीं तो मर जाओगे। यहाँ पर स्त्री ने बढ़ाकर बात कही, क्योंकि कहीं पर ऐसा नहीं मिलता है जहाँ पर परमेश्वर ने कहा कि मत छूना। आगे हम देखते हैं कि सर परमेश्वर के वचन का इनकार करता है। उत्पत्ति की पुस्तक उसके तीन अध्याय और चार और पाँच पद में हम पढ़ते हैं, तब सर्प ने स्त्री से कहा, तुम निश्चय न मरोगे। परमेश्वर तो जानता है कि जिस दिन तुम उसमें से खाओगे तुम्हारी आँखें खुल जाएँगी और तुम भले और बुरे का ज्ञान पाकर परमेश्वर के समान हो जाओगे। यहाँ पर हम देखते हैं कि तुम नहीं मरोगे कहने का स्थान पर उसने प्रभावपूर्ण शब्दों का इस्तेमाल किया है, तुम निश्चय ही नहीं मरोगे, क्योंकि यह पूर्णतया असंभव है। वह परमेश्वर के प्रेम और परमेश्वर की अच्छाइयों को प्रश्न करता है। यदि परमेश्वर भला है तो उसने इन रुकावटों को क्यों रखा या मना क्यों किया? सर्प यह लागू करता है कि परमेश्वर धर्मी नहीं है जब वह कहता है कि तुम नहीं मरोगे।
और वह परमेश्वर की पवित्रता पर प्रश्न उठाता है, यह कहते हुए कि परमेश्वर तो जानता है कि जिस दिन तुम उसमें से खाओगे तुम्हारी आँखें खुल जाएँगी और तुम भले और बुरे का ज्ञान पाकर परमेश्वर के समान हो जाओगे। परमेश्वर का वचन कहता है, यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके छह अध्याय के उनतीस पद में, यीशु ने उत्तर देते हुए उनसे कहा, परमेश्वर का कार्य यह है कि जिसे उसने भेजा है तुम उस पर विश्वास करो। मित्रों, वास्तव में यह पद बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम आगे देखते हैं कि सर्प बहुत ही सूक्ष्म रूप से परमेश्वर का विरोध करता है और परमेश्वर के वचन के बदले में अपने वचन को रख देता है। रोमियो की पत्री हमें आज्ञाकारिता और विश्वास की सत्यता सिखाती है। विश्वास आज्ञाकारिता की ओर बढ़ाता है और अविश्वास अनाज्ञाकारिता की ओर ले चलता है और संदेह हमेशा ही अनाज्ञाकारिता की ओर ले जाता है। अब हम आगे देखेंगे कि स्त्री और पुरुष ने परमेश्वर की आज्ञा का उल्लंघन किया है। आइए हम उत्पत्ति तीन अध्याय के छह पद को पढ़ें। जब स्त्री ने देखा कि उस वृक्ष का फल खाने के लिए अच्छा, आँखों के लिए लुभावना तथा बुद्धिमान बनने के लिए चाहने योग्य है, तो उसने उसका फल तोड़कर खाया और साथ ही साथ अपने पति को भी दिया और उसने भी खाया। मित्रों, यहाँ पर ध्यान दीजिए कि शैतान ने जो निवेदन स्त्री के सामने रखे थे वे बहुत ही रुचिदायक थे। यह अपील शरीर के लिए था, वृक्ष का फल खाने के लिए अच्छा था, परंतु वह सब कुछ नहीं है। यह वह वस्तु नहीं है जो वास्तव में महत्वपूर्ण है। यह आँखों के लिए लुभावना था और यह अपील मनुष्य के मनोवैज्ञानिक क्षेत्र के लिए अर्थात मस्तिष्क के लिए था तथा बुद्धिमान बनने के लिए चाहने योग्य था और यह अपील मनुष्य के आत्मिक क्षेत्र के लिए था। प्रिय मित्रों, आप पाएँगे कि यही और इसी प्रकार की परीक्षा शैतान ने प्रभु के साथ अर्थात प्रभु यीशु मसीह के साथ भी किया जब वह निर्जन प्रदेश में था। आप इसे देख सकते हैं मत्ती रचित सुसमाचार उसके चार अध्याय में और मार्कुस रचित सुसमाचार इसके एक अध्याय में और लूका के चार अध्याय में। सर्वप्रथम शैतान ने हमारे प्रभु यीशु से कहा, इस पत्थर से कह कि रोटी बन जाए। यह अपील या निवेदन शरीर के लिए था, जैसे वृक्ष का फल खाने के लिए अच्छा था। तब शैतान ने प्रभु यीशु को संसार के वैभव दिखाए और उसे देने के लिए कहा, और यहाँ पर यह निवेदन मन या मस्तिष्क के लिए था, जिस प्रकार पेड़ आँखों के लिए लुभावना था। और अंत में उसने कहा कि अपने आप को मंदिर के कंगूरे से नीचे गिरा दे। और यह निवेदन मनुष्य के आत्मिक क्षेत्र के लिए था, जिस प्रकार पेड़ का फल बुद्धिमान बनाने के लिए चाहने योग्य था।
मित्रों, मैं नहीं समझता कि शैतान ने आज अपने तरीके बदल लिए हैं। आज वह उसी तरीके को आपके और मेरे लिए प्रयोग करता है और आज उसी तरीके को प्रयोग में लाने का कारण यह है कि उसके पुराने तरीके आज भी उसी प्रकार से कार्यरत हैं और प्रभावशाली हैं, इसलिए उसे अपने तरीके को बदलने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा लगता है हम सब उसी तरीके में गिरने के लिए तैयार हैं। संत यूहन्ना ने पहली यूहन्ना की पत्री उसका दूसरे अध्याय के सोलह पद में लिखा है, क्योंकि वह सब जो संसार में है, अर्थात शरीर की अभिलाषा, आँखों की लालसा और जीवन का अहंकार पिता की ओर से नहीं, परंतु संसार की ओर से है। शरीर की अभिलाषा वृक्ष का फल है जो खाने के लिए अच्छा था, और आँखों की लालसा वह वृक्ष आँखों के लिए लुभावना था। जीवन का अहंकार वृक्ष बुद्धिमान बनाने के लिए चाहने योग्य था। ये सारी वस्तुएँ पिता की ओर से नहीं, परंतु संसार की ओर से हैं। प्रभु यीशु मसीह ने कहा, यह शरीर के पाप मनुष्य के हृदय की गहराइयों से निकलते हैं। यही वह स्थान है जहाँ शैतान अपने निवेदन को रखता है और यही उसका नियम है जिसे वह प्रयोग करता है ताकि वह अंदर पहुँचे और मनुष्य को भटका दे या परमेश्वर से दूर ले जाए। और वह सफल भी हुआ है। आदम और हवा को यह बताया गया कि वे भले और बुरे को नहीं जानते हैं। और तब क्या हुआ? अब हमारे पास मनुष्य के पाप में गिरने का परिणाम है। आइए हम सब उत्पत्ति तीन अध्याय के सात पद को पढ़ें। तब उन दोनों की आँखें खुल गई और उन्हें मालूम हुआ कि हम तो नंगे हैं, और उन्होंने अंजीर के पत्ते जोड़ जोड़ कर अपने लिए लंगोट बना लिए। और तब उन दोनों की आँखें खुल गई। यह उनके विवेक को दर्शाता है। पाप में गिरने से पहले मनुष्य के पास विवेक नहीं था, वह निष्कलंक था। निष्कलंकता पाप से अज्ञानता है। मनुष्य ने विवेक को नहीं बनाया। यह एक दोष लगाने वाला है जो हम सबके पास है और हमारे अंदर में रह रहा है। और उन्हें मालूम हुआ कि वे नंगे हैं और उन्होंने अंजीर के पत्ते जोड़ जोड़कर अपने लिए लंगोट बना लिए। अंजीर के पत्ते उन्हें अप्रकट तो किए, परंतु वास्तव में उन्हें छिपा नहीं सके। आदम और हवा ने अपनी गलती को सही स्वीकारा, परंतु वे अपनी पाप को छिपाने की कोशिश की। वे अपनी खोई हुई स्थिति को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे। आज मनुष्य की परिस्थिति धर्म के मामले में वैसी ही है। वो आज भी धार्मिक परंपरा में से होकर जाता है, वह कलीसिया से जुड़ता है और वह धार्मिक बन जाता है। क्या आपने इस बात पर ध्यान दिया है कि यीशु मसीह ने अंजीर के पेड़ को श्रापित किया? और यह रुचिदायक बात है कि तुरंत बाद उसने उनके व्यवहार की निंदा की।
क्योंकि धर्म केवल पाप को ढकती है। मित्रों, इस परीक्षा में शैतान मनुष्य की आत्मा और परमेश्वर के बीच आना चाहता था। यदि हम दूसरे शब्दों में कहें तो वह मनुष्य को परमेश्वर से अलग करना चाहता था और मनुष्य को अपने लिए जीतना चाहता था और वह मनुष्य का ईश्वर बनना चाहता था। मित्रों, किसी भी रीति से शरीर की परीक्षा उस दिन मनुष्य के सामने अपील नहीं करनी चाहिए थी। वह चोरी करने या झूठ बोलने या लोभ करने की परीक्षा में नहीं पड़ा, परंतु वह परमेश्वर पर संदेह करने की परीक्षा में पड़ा। उस धनी जवान व्यवस्थापक की क्या समस्या थी? वह परमेश्वर पर विश्वास नहीं किया। मित्रों, शैतान के नियम और तरीकों पर गौर कीजिए। पहली बात, हवा ने देखा कि वृक्ष का फल खाने के लिए अच्छा है। दूसरी बात, यह आँखों के लिए लुभावना था। और तीसरी बात, बुद्धिमान बनने के लिए चाहने योग्य था। शैतान बाहर से अंदर की ओर और मन के अंदर में बाहर से काम करता है। और दूसरी ओर हम देखते हैं कि परमेश्वर मनुष्य के हृदय से आरंभ करता है और कभी-कभी हमारे धर्म के काम बाहर से रगड़ने जैसे हैं, लेकिन परमेश्वर बाहर से रगड़ने जैसे आरंभ नहीं करता। मित्रों, मैं यहाँ पर एक अंतर बताना चाहता हूँ कि मसीहत कोई धर्म नहीं है, परंतु मसीहत मसीह है। इस संसार में बहुत सारे विचार या धाराएँ हैं, परंतु प्रभु यीशु शीर्ष उद्गम स्थान पर पाए जाते हैं। जब उसने यह कहा, नया जन्म का होना आवश्यक है, उसने उन फरीसियों से कहा जो धर्मगुरु थे और बाहर से वे बहुत धार्मिक लगते थे कि कठौते को अंदर से साफ रखो, तुम तो एक चूना फिरी हुई कब्र हो जो बाहर से चिकना और फूलों से भरा है, परंतु अंदर से मनुष्यों की हड्डियों से भरा पड़ा है। वाह, क्या दृश्य है! आदम और हवा अपने पापों को स्वीकार करने के बदले अंजीर के पत्ते को जोड़ रहे हैं, अपने तन को ढक रहे हैं। मित्रों, मैं आपसे दुख के साथ कहना चाहता हूँ कि आज भी उसी अंजीर के पत्ती की बनावट में कोई परिवर्तन नहीं आया है, क्योंकि मनुष्य आज भी कलीसिया में जाते हैं, प्रार्थना सभा में जाते हैं, भले कार्यों को करते हैं, जबकि उन्हें अपने हृदय के पापों के लिए पश्चाताप करना और क्षमा मांगना चाहिए था, लेकिन इसे छोड़कर वे भले कार्यों में लगे हुए हैं, जैसे आदम और हवा छिपने के कार्य में व्यस्त थे। हम उत्पत्ति तीन अध्याय उसके आठ और नौ पद में पढ़ते हैं, फिर उन्हें दिन के ठंडे समय वाटिका में यहोवा परमेश्वर के चलने का शब्द सुनाई दिया और यहोवा परमेश्वर की उपस्थिति से आदम तथा उसकी पत्नी वाटिका के वृक्षों में छिप गए। तब यहोवा परमेश्वर ने पुकार कर आदम से पूछा, तू कहाँ है? मित्रों, हमारे कार्य या धर्म हमें परमेश्वर से दूर करते हैं और आदम के साथ भी ऐसा ही हुआ, वह खो गया। जी हाँ, आदम खो गया और यह परमेश्वर है जो उसे ढूंढ रहा है और मनुष्य परमेश्वर को नहीं ढूंढ रहा।
आइए हम आगे उत्पत्ति तीन अध्याय के दस से बारह पद को पढ़ें। उसने कहा, वाटिका में तेरी वाणी को सुनकर मैं डर गया, क्योंकि मैं नंगा था, अतः मैं छिप गया। उसने कहा, तुझे किसने बताया कि तू नंगा है? जिस वृक्ष में से खाने के लिए मैंने मना किया था, क्या तूने उसमें से खाया है? आदम ने कहा, जिस स्त्री को तूने मेरे साथ रहने को दिया है, उसी ने उस वृक्ष का फल मुझे दिया और मैंने खाया। मित्रों, इस पद में हम पाते हैं कि आदम ने अपनी गलतियों को स्वीकार नहीं किया और यह महत्वपूर्ण बात नहीं है कि उसने सारा दोष स्त्री को दे दिया या हम बोलचाल की भाषा में कहें वह बच गया, लेकिन उसकी तरफ से पापों का पश्चाताप या स्वीकृति नहीं है। मित्रों, हम इस अध्याय के आखिरी वचन उत्पत्ति तीन के तेरह पद को पढ़ेंगे, जहाँ पर लिखा है, तब यहोवा परमेश्वर ने स्त्री से कहा, तूने यह क्या किया? स्त्री ने कहा, सर्प ने मुझे बहका दिया और मैंने खाया। यहाँ पर भी हम किसी तरह बचने की बात को पाते हैं। इसने भी सीधे रूप में अपनी गलती को स्वीकार नहीं किया।
प्रिय दर्शकों, आज हमने बाइबल के अंदर एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग का अध्ययन किया जो परीक्षा को प्रकट करता है। प्रश्न यह है कि परीक्षा क्यों? हम सबों के जीवन में परीक्षाएँ आती हैं और हम सब उन परीक्षाओं के द्वारा से गुजरते हैं, उससे होकर गुजरते हैं। परमेश्वर ने मनुष्य को निर्दोष बनाया, परंतु मनुष्य को परमेश्वर ने धर्मी नहीं बनाया। धार्मिकता या निष्कपटता का अर्थ निर्दोष बने रहना है, तब भी जब परीक्षा हमारे जीवन में आती है। यहाँ ध्यान देने की बात यह है मित्रों कि परीक्षा आपको या तो बढ़ा सकती है या आपको नष्ट कर सकती है। शैतान ने जिस प्रकार से आदम और हवा के जीवन में परीक्षा लाया और उसके बाद सब कुछ तहस नहस हो गया, उसी प्रकार शैतान ने प्रभु यीशु मसीह के सामने भी परीक्षा लाया, क्योंकि वह उसके उद्देश्य को ध्वस्त करना चाहता था, उस उद्धार के कार्य को करने से उसे रोकना चाहता था। पर हम अपने अध्ययन के अंत में यह पाते हैं कि परमेश्वर आदम को ऐसे ही नहीं छोड़ देता है। आदम पाप में पड़कर पापी हो गया था, पर परमेश्वर आदम को पुकारता है, उसे खोजता है और आज परमेश्वर खोए हुए सभी लोगों को पुकारते हैं, क्योंकि परमेश्वर सबों से प्रेम करते हैं। परमेश्वर नहीं चाहते हैं कि कोई भी मनुष्य अपने पापी जीवन में नाश हो जाए और अनंत नरक की आग में डाला जाए। मित्रों, मेरा निवेदन है आपसे कि यदि आपने अब तक अपने पापों की क्षमा प्राप्त नहीं किया है, यदि आपने अब तक प्रभु यीशु मसीह के द्वारा से पापों की क्षमा नहीं पाया है, तो आज आपके लिए अवसर है कि उस उद्धार के कार्य को जो परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा तैयार किया, आप अपनाएँ और पापों की क्षमा प्राप्त करें। आइए हम प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं कि आपने जब मनुष्य ने पाप किया तो उसे पाप में पड़े रहने नहीं दिया, परंतु आपने एक अद्भुत योजना उसके लिए तैयार किया और अपने निज बेटे प्रभु यीशु मसीह को मनुष्य रूप में संसार में भेजा कि वो हमारे पापों के लिए बलिदान किया जाए और उसके पापों के बलिदान के द्वारा हम उद्धार प्राप्त करें, पापों की क्षमा प्राप्त करें। हमारे दर्शकों के लिए प्रार्थना करते प्रभु, यदि ऐसे कोई भाई और बहन हैं जो अब तक अपने पापों में हैं, प्रभु जो अपने पापों में संघर्ष कर रहे हैं, हमारी विनती है पिता, आप उनकी सहायता करें। आपका आत्मा उन्हें उबारे कि वो अपने पापों से पश्चाताप करके प्रभु यीशु क्रिस्त के द्वारा पापों की क्षमा प्राप्त करें। पिता, आपको धन्यवाद देते हैं इन सुंदर अध्ययन और वचनों के लिए, आपके दास के लिए जिसके द्वारा से ये वचन हमें सिखाया गया। महिमा और आदर आपको देते हुए विनती यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। मित्रों, आज का समय यहीं समाप्त होता है, लेकिन आपसे निवेदन है, कृपया हमें फ़ोन करें, ईमेल करें, हमें मिस कॉल करें, ताकि हम आपके प्रश्नों का उत्तर दे सकें और आपकी जिज्ञासाओं को और आपके द्वारा जो आशीषें आपने प्राप्त की हैं उसे जानकर दूसरों के साथ बांट सकें। अगले कार्यक्रम तक हमें आज्ञा दें। धन्यवाद।
हमारा आज का कार्यक्रम आपको कैसा लगा हमें अवश्य बताएँ। हमारा फ़ोन नंबर है नौ एक नौ आठ दो एक शून्य शून्य एक आठ और दूसरा नंबर है नौ छः पाँच एक चार तीन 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 नौ सात। यदि आप चाहें तो हमें मिस कॉल भी दे सकते हैं। इसके लिए हमारा नंबर है zero four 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 nine zero eight one two four six. अगर आप ईमेल करना चाहें तो हमारा ईमेल आईडी है Hindi T T B at the rate radio eight eight two dot com. पत्र व्यवहार के लिए हमारा पता है T W R India, post box number तीन एक सात, लखनऊ दो दो छः शून्य शून्य एक। यूट्यूब और फेसबुक पेज पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। उसके लिए आप T W R India Hindi के द्वारा जुड़ें।